हेलो बच्चों, Placement Cell India में आपका स्वागत है। Placement Cell India हमेशा की तरह आपके लिए एक कंपनी और लेके आई है जिसका नाम DS GROUP है। ये कंपनी ग्रेटर नोएडा की है। तो डीएस को जो फुल फॉर्म हो धर्मपाल सत्यपाल ग्रुप है। तो ये कंपनी अपने गवर्नमेंट आईटीआई पांडुनगर कानपुर में आ रही है प्लेसमेंट के लिए और इस कंपनी में सभी राज्य के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो मैं आपको डिटेल से बताता हूँ कि कंपनी में ट्रेड कौन सा होगा और एज क्राइटेरिया क्या है और सैलरी पैकेज क्या है, ये सब बताऊंगा। उससे पहले आप थोड़ा कंपनी को देख लीजिए। तो आपको सामने पूरा जो बड़ा सा एटमॉस्फेयर दिख रहा है, बड़ा सा पूरा जो कंपनी दिख रही है वो आपका DS GROUP का ही है। इस कंपनी में बाबा इलायची आपने नाम सुना होगा, शायद सभी ने यूज़ किया होगा, मैक्सिमम सारे बच्चे यूज़ करते हैं या सभी बड़े यूज करते हैं इसको, बाबा इलायची को। यही कंपनी बनाती है। तो मैं आपको सारे प्रोडक्ट बताऊंगा कि कंपनी बनाती क्या क्या है। बाबा इलायची देखिए, ये केसर भी बनाती है। कैच के मसाले, सब्जी मसाला जो होता है कैच के, कैच भी, कैच के मसाले भी यही है, कैच इसी की कंपनी है, DS GROUP का है। तो ये सब्जी, सारे सब्जी मसाले DS GROUP ही बनाती है। मिनरल वाटर बनाती है, जूस बनाती है, ऑरेंज जूस बनाती है। तो जितने भी कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं इसका निर्माण भी यही ग्रुप करती है। सोडा भी बनाती है। पास पास माउथ फ्रेशनर है, पास पास का नाम नाम आपने सुना होगा, पास पास भी यही कंपनी DS GROUP का ही है। और चॉकलेट टॉफ़ी बनाती है, पल्स टॉफ़ी आता है, शॉर्ट्स, ये भी यही कंपनी बना रही है। तो एक तंबाकू आता है, गुटखा आता है, रजनीगंधा काफ़ी फेमस है, इसका माउथ फ्रेशनर भी काफ़ी फेमस है। रजनीगंधा सुपारी भी, पान मसाला भी काफ़ी फेमस है। तो पान मसाला का निर्माण भी यही कंपनी करती है। रजनीगंधा तुलसी भी काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है, वो भी आपका DS GROUP का ही है। तो आपको पता होगा कि अगर मसाले और टॉफ़ी वगैरह बन रही हैं तो वो मशीनों पे बनती हैं, तो वहाँ भी मशीन होगी, क्योंकि हमें मशीन से मतलब है कि जहाँ पे हम लोग काम कर सकें। तो फैक्ट्री में मशीन लगा हुआ है, उसी मशीन पे आपको काम करना पड़ेगा। तो इस कंपनी में आपको परमानेंट जॉब करने का मौका मिलेगा। तो ये कंपनी आपको परमानेंट के तौर पे रखेगी, ये टेम्परेरी नहीं है, कोई कॉन्ट्रैक्टर यहाँ पे नहीं है, परमानेंट जॉब रहेगा। तो जो बच्चे परमानेंट जॉब की तलाश कर रहे थे वो इस कंपनी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो कंपनी का नाम जैसा आप देख पा रहे हैं DS GROUP है, धर्मपाल सत्यपाल ग्रुप है। ये कंपनी ग्रेटर नोएडा में है। तो ये कंपनी गवर्नमेंट आईटीआई पांडुनगर में सोलह बारह दो हज़ार बीस को आ रही है। तो दस बजे ये कंपनी आ जाएगी। तो आपको भी दस बजे सोलह बारह दो हज़ार बीस को गवर्नमेंट ITI पांडुनगर पहुंचना है। तो जो बच्चे परमानेंट जॉब की तलाश में थे और जो बच्चे इस कंपनी में जॉब करना चाहते हैं तो वो यहाँ पे ज़रूर आएँ, तो उनको जॉब ज़रूर मिलेगी। तो देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ट्रेड जो उन्होंने मांगा है वो आपका इलेक्ट्रीशियन, फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट है और वर्किंग लोकेशन आपका ग्रेटर नोएडा रहेगा। सैलरी आपकी पंद्रह हज़ार रुपये रहेगी पर मंथ बारह घंटे के लिए, और आठ घंटे की बात करूँ तो दस हज़ार पाँच सौ रुपये की आपका इनिशियल सैलरी है, मतलब फ्रेशर वाले बच्चों की ले रहे हैं। तो आप काम करते रहेंगे, आपकी सैलरी कंटिन्यूस बढ़ती रहेगी। और भी इसमें बेनिफिट्स हैं, E P F, E S I वगैरह जो भी होता है, कैंटीन फैसिलिटी, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको कंपनी स्वयं आके बताएगी वो क्या क्या फैसिलिटीज़ दे रही है। जो कम फैसिलिटीज़ आपको मिलेगा वो कंपनी आपको बताएगी। एज अट्ठारह से तीस साल रहेगा। तो जो बच्चे इस कंपनी में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो सोलह बारह दो हज़ार बीस को गवर्नमेंट ITI पांडुनगर कानपुर में दस बजे उपस्थित हो जाएं और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स, मास्क, सैनिटाइज़र अपने पास रखेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, अनुशासन का पालन करेंगे। तो जिस बच्चे के पास मास्क नहीं होगा और जिनके पास सैनिटाइज़र नहीं होगा उसको प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इसलिए आपका मास्क आपके पास होना चाहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।